मेरी पहरे देश्वासियों नमस्कार दो दिन पहले की कुछ अद्भुत तस्फिरे कुछ यादगार पल अब भी मेरी आँखों के सामने हैं इसलिए इस बार मन की बात की शुरुवात उन ही पलों से करते हैं टोक्यो ऑलिम्पिक्स में भारत ये खिलाडियों को तिरंगा लेकर चलते देखकर मैं ही नहीं पुरा देश रोमांचित हो उठा पूरे देश ने जैसे एक होकर अपने इन उद्धावों से कहा विजय भवा विजय भवा जब ये खिलाडी भारत से गए थे तो मुझे इनसे गपशप करने का उनके बारे में जानने और देश को बताने का अवसर मिला था ये खिलाडी जीवन की अनेक चुनोतियों को पार करते हुए यहां पहुचे हैं आज उनके पास आपके प्यार और सपोर्ट की ताकत है इसलिए आईए मिलकर अपने सभी खिलाडियों को अपन शुब कामना हैं, उनका होसला बढ़ा है, सोशल मिडिया पर आलिम्पिक्स खिलाडियों के सपोर्ड के लिए हमारा विक्टरी पंच केम्पेइन अब शुरू हो चुका है, आप भी अपनी टीम के साथ अपना विक्टरी पंच शेर करिए, इंडिया के लिए चीर करिए, साथियों, जो देश के लिए तिरंगा उठाता है, उसके सम्मान में भावनाओं से भर जाना स्वाभावी की है, देश भक्ती की ये भावना हम सब को जोडती है, कल यानि 26 जुलाई को करगिल विजय दिवस भी है, करगिल का युद्ध, भारत की सेनाव के शौरिय और सहियम का ऐसा प्रतीक है, जिसे पुरी दुनिया ने देखा है, इस बार ये गवरवशाली दिवस भी अमरुत महवसव के बीश में मनाये जाएगा, इसलिए ये और भी खास हो जाता है, मैं चाहूंगा कि आप करगिल के रोमान चीत कर देने वाली गाथा जरूर पड़े, करगिल के वीरों को हम सब नमन करें, साथियों इस बार 15 अगस को देश अपनी आजहादी के 75 साल में प्रवेश कर रहा है, ये हमारा बहुत बड़ा सा उभाग है, जिस आजहादी के लिए देश ने सदियों का इंतजार किया, उसके 75 वर्स होने के हम साक्षी बन रहे हैं, आपको याद होगा, आजहादी के 75 साल मनाने के लिए 12 मार्च को बापू के साब्रमत्य आश्रम से अमरुत महोत्सव की सुरुवात होई थी, इसी दिन बापू की दाड़ी आत्रा को भी पुनर्जीवित किया गया था, तब से जम्मु कस्मीर से लेकर पूरी चेरी तक, गुजराद से लेकर पुरुवत्तर तक, देश भर में अमरुत महोत्सव से जुड़े कारकम चल रहे हैं, कई ऐसी घटनाएं, ऐसे स्वाधिंता से नानी, जिनका योगदान तो बहुत बड़ा है, लेकिन उतनी चर्चा नहीं हो पाई, आज लोग उनके बारे में भी जान पा रहे हैं, अब जैसे मोयरांग डे को ही लीजिए, मनिपुर का छोटा सा कस्बा, मोयरांग, कभी नेताजी सुभासंदर बोस की इंडियन नेसलर आर्मी यानी आई एने का एक प्रमुक ठिकाना था, यहां आजादी के पहले ही, आई एने के करनल शौकत मलीगी ने जिन्दा फैराया था, अमरूत महोत्सव के दोरान, 14 एप्रिल को उसी मोयरांग में एक बार फीर तरंगा फैराया गया, ऐसे कितने ही स्वाधिन्ता सेनानी और महापुरुष हैं, जिन्ने अमरूत महोत्सव में देश याद कर रहा है, सरकार और सामाजिक संगठनों की दर्ब से भी लगातार इससे जुड़े कारकम आयोजित किये जा रहे हैं, ऐसा ही एक आयोजन इस बार 15 अगस को होने जा रहा है, ये एक प्रयास है, राष्ट्रगान से जुड़ा हुआ, सांसकूरतिक मंत्राले की कोशिश है, कि इस दिन जादा से जादा भारतवासी मिलकर राष्ट्रगान गाएं, इसके लिए एक वेबसाइट भी बनाई गई है, राष्ट्रगान.in, इस वेबसाइट के मदद से आप राष्ट्रगान गाकर उसे रिकॉर्ड कर पाएंगे, इ मुझे उमीद है, आप इस अनोखी पहल से जरूर जुडेंगे, इसी तरह के बहुत सारे अभियान, बहुत सारे प्रयास आपको आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे, अमुर्त महोसव किसी सरकार का कारकम नहीं, किसी राजनितिक दल का कारकम नहीं, यह कोटी-कोटी भारत वासियों का कारकम है, हर स्वतंत्र और कृतग्य भारतिय का अपने स्वतंत्रता सेनानियों को नमन है, और इस महोसव कि मूल भावना का विस्तार तो बहुत विशाल है, यह भावना है अपने स्वाधिनता सेनानियों के मार्क पर चलना, उनके सपनों का देश बनाना जैसे देश की आजहादी के मतवाले स्वतंतरता के लिए एकजूट हो गए थे वैसे ही हमें देश के विकास के लिए एकजूट होना है हमें देश के लिए जीना है देश के लिए काम करना है और इसमें छोटे छोटे प्रयास भी बड़े नतीजे ला देते हैं रोज के कामकाज करते हुए भी हम राष्टर निर्मान कर सकते हैं। जैसे वोकल फोर लोकल, हमारे देश के स्थानिय उद्दम्यों, आर्टिस्टों, शिल्पकारों, बुनकरों को सपोर्ट करना हमारे सहज स्वभाव में होना चाहिए। साथ अगस को आने वाला नेशनल हेंडूम डे एक ऐसा आउसर है जब हम प्रयास पूर्वक भी ये काम कर सकते हैं। नेशनल हेंडूम डे के साथ बहुत एतिहासिक प्रुष्टभूमी जुड़ी हुई है। इसी दिन 1905 में स्वदेशी आंदोलन की शुरुवात हुई थी। साथियों हमारे देश के ग्रामीन और आदिवासी इलाकों में हैंलूम कमाई का बहुत बड़ा साधन है। ये ऐसा क्षेत्र हैं जिससे लाखों महलाए, लाखों बुनकर, लाखों शिल्पी जुड़े हुए हैं। आपके छोटे छोटे प्रयास बुनकरों में एक नई उम जगाएंगे। आप स्वयम कुछ नुकुछ खरीदें और अपनी बात दुसरों को भी बताएं। और जब हम आजहादी के 75 साल मना रहे हैं तम तो इतना करना हमारी जुम्यवारी बंती ही है भाईयो। आपने देखा होगा साल 2014 के बात से ही मन की बात में हम अक्सर खादी क की बात करते हैं। यह आपका ही प्रयास है क्या देश में खादी की विक्री कई गुना बढ़ गई है। क्या कोई सोच सकता था कि खादी के किसी स्टोर से एक दिन में एक करोड रुपिय से अधिक की विक्री हो सकती है। लेकिन आपने यह भी कर दिखाया है। आप जब भ नहीं पर खादी का कुछ खरीदते हैं तो इसका लाप हमारे गरीब बुनकर भाईयों बहनों को ही होता है। इसलिए खादी खरीदना एक तरह से जन सेवा भी हैं देश सेवा भी है। मेरा आपसे आग्रह है कि आप सभी मेरे प्यारे भाईयों बहनों ग्रामिन इलाकों मे बन रहे हैं हैंडलूम प्रोडक्स जरूर खरीदें और उसे हैस्टेग माई हैंडलूम माई प्राइड के साथ शैर करें साथियों बात जब आजादी के आंदोलन और खादी की हो तो पुझ्य बापो का स्मरन होना स्वाभाविक है जैसे बापो के नेत्रुत में भारत छोड आंदोलन का नेत्रुत्व करना है यह हमारा करतव हैं कि हम अपना काम ऐसे करें जो विवित्यताओं से हमारे भारत को जोडने में मददगार हो तो आईए हम अमुरुत महोच्छव को यह अमुरुत संकल पने कि देश ही हमारी सबसे बड़ी आस्ता सबसे बड़ी के मंत्र के साथ ही हमें आगे वढ़ना है मेरे पहरे देश्वासियों आज मैं मन की बात सुन्द रहे मेरे युवास साथियों का विशेश आभार व्यक्त करना चाहता हूं अभी कुछ दिन पहले ही माय गौव की और से मन की बात के स्रोताओं को लेकर एक स्टड़ी की गई स्टड़ी में ये देखा गया कि मन की बात के लिए संदेश और सुझाव भेजने वालों में प्रमुक्त ह कौन लोग है स्टड़ी के बाद ये जानकरी सामने आई कि संदेश और सुझाव भेजने वालों में से करीब करीब 75 प्रतिशत लोग 35 वरस की आयुश से कमके होते ह यानि भारत की युवाशक्ति के सुजाव मन की बात को दिशा दे रहे हैं मैं इसे बहुत अच्छे संकेत के रुप में देखता हूँ मन की बात एक ऐसा माध्यम है जहां सकारात्मकता है, सम्वेदन सिलता है मन की बात में हम positive बाते करते हैं, इसका character collective है सकारात्मक विचारों और सुजाओं के लिए भारत के युआउं की ये सक्रियता मुझे आनदित करती है। मुझे इस बात के भी खुशी है कि मन की बात के माद्यम से मुझे यूआउं के मन को भी जानने का आउसर मिलता है। साथियों, आप लोगों से मिले सुझाव ही मन की बात की असली ताकत है, आपके सुझाव ही मन की बात के माध्यम से भारत की विवित्ता को प्रगट करते हैं, भारत वासियों के सेवा और त्याग की खुश्वों को चारों दिशाओं में फैलाते हैं, हमारे महनत का से सबको प्रेरीद करते हैं मन की बात में आप कई तरह के आइडियाज बेजते हैं हम सभी पर तो चर्चा नहीं कर पाते हैं लेकिन उनमें से बहुत से आइडियाज को मैं सम्मंदित विभाकों को जरूर बेजता हूं ताकि उन पर आगे काम किया जा सके हैं साथियो मैं आपको साई प्रनीच जी के प्रयासों के बारे में बताना चाहता हूं साई प्रनीच जी एक सब्वेट इंजिनियर है आंधर प्रदेश के रहने वाले हैं पिछली बरस उन्होंने देखा कि उनके यहां मोसम की मार की वज़े से किसानों को काफी नुक्षान उठ ठाना पड़ा था मोसम बिग्यान में उनकी दिल्चस्पी बरसों से थी इसलिए उन्होंने अपनी दिल्चस्पी और अपने टैलेंट को किसानों की भलाई के लिए इस्तिमाल करने का फैसला किया अब वे अलग-अलग डेटा सोर्से से बेदर डेटा खरीते हैं उसका जी अलग-अलग ट्राइमेट कंडिशन्स में लोगों को क्या करना चीए गाइनस भी देते हैं खासकर बाड से बचने के लिए या फिर तुफान या बिजली गिरने पर कैसे बचा जाए इस बारे में भी वो लोगों को बताते हैं साथियों एक और इस नौजवान प्योग भी आपको अचंपित कर देगा यह साती हैं ओडिशा के संबलपूर जिल्ले के एक गाउं में रहने वाले स्रिमान इसाक मुंडा जी इसाक जी कभी एक दिहाडी मद्दूर की रुप में काम करते थे लेकिन अब वे एक इंटरनेट सेंसेशन बन गए हैं अपने य घाउं अपने लाइफस्टाइल परिवार और खान पान की आदतों को प्रमुक्ता से दिखाते हैं एक यूटूबर के रूप में उनकी यात्रा मार 2020 में शुरू ही थी जब उन्होंने ओडिशा के मस्तूर थान्य वंजन पखाल से जुड़ा एक वीडियो पोस्ट किया था तब से वे सेंकड़ो वीडियो पोस्ट कर चुके हैं उनका ये प्रयास कई कारों से सबसे अलग है खास कर इसलिए कि इससे शहरों में रहने वाले लोगों को वो जिवन सहली देखने का अवसर मिलता है जिसके बारे में वे बहुत कुछ नहीं जानते इसाग मुंडा जी कल्चर और कुजिन दोनों को बराबर मिला करके सेलिब्रेट कर रहे हैं और हम सब को प्रेणा भी दे रहे हैं साथियों जब हम टेक्नोलोजी की चर्चा कर रहे हैं तो मैं एक और इंट्रेस्टिंग विशे की चर्चा करना चाहता हूँ आपने हाल फिलहाल में पड़ा होगा देखा होगा कि IIT मद्रास के अलुमनी द्वारा स्थापित एक स्टार्ट अप ने एक 3D प्रिंटेड हाउस बनाया है 3D प्रिंटिंग करके घर का निर्मान आखिर यह हुआ कैसे दरसल इस स्टार्ट अप ने सबसे पहले 3D प्रिंटर में एक 3D डायमेंशनल डिजाइन को फीड किया और फीर एक विशेश प्रकार के कॉंकरीट के माध्यम से लेयर बाय लेयर एक 3D स्ट्रक्चर फैब्रिकेट कर दिया आपको यह जानकर खुशी होगी कि देश भर में इस प्रकार के कई प्रयोग हो रहे हैं एक समय था जब छोटे छोटे कंस्ट्रक्चन के काम में भी वर्षों लग जाते थे लेकिन आज टेक्नलोजी की वजह से भारत में स्थिती बदल रही है कुछ समय पहले हमने दुनिया भर की ऐसी इनोवेटिव कंपनीज को आमत्रित करने के लिए एक ग्लोबल हाउसिंग टेक्नलोजी चैलेंज लौँच किया था ये देश में अपनी तरह का अलग तरह का अनुखा प्रयास है इसलिए हमने इन्हें लाइट हाउस प्रोजेक्स का नाम दिया फिलहाल देश में छे अलग-अलग जगों पर लाइट हाउस प्रोजेक्स पर तीजी से काम चल रहा है इन लाइट हाउस प्रोजेक्स में modern technology और innovative तोर तरीकों का इस्तिमाल किया जाता है इससे construction का time कम हो जाता है साथी जो गर मनते हैं वो अधिक टिकाव, किफायती और आराम दायक होते हैं मैंने हाली में ड्रोजेक्स के जरिये इन प्रोजेक्स की समिक्षा भी की और कायरे की प्रग्यती को लाइव देखा इन दोर के प्रोजेक्ट में ब्रीक और मोर्टार वॉल्स की जगह pre-fabricated sandwich panel system पा इस्तिमाल किये जा रहा है राजकोट में lighthouse French technology से बनाये जा रहा है जिन में tunnel के जरिये monolithic concrete construction technology का इस्तिमाल हो रहा है इस technology से बने घर आपदाओं का सामना करने में कहीं अधिक सक्षम होंगे चिन्ने में America और Finland की technologies pre-cast concrete system का उप्योग किया जा रहा है इससे मकान जल्दी भी बनेंगे और लागत भी कमाएगी राची में Germany के 3D construction system का प्रयोग करके घर बनाये जाएंगे इसमें हर कमरे को अलग से बनाये जाएगा फिर पूरे structure को उसी तरह जोड़ा जाएगा जैसे block toys को जोड़ा जाता है अगर तला में New Zealand की technology का उप्योग कर steel frame के साथ मकान बनाये जा रहा है जो बड़े भुकम को जेल सकते हैं वहीं लखनव में कनड़ा की technology का इस्तमाल किया जा रहा है इसमें plaster और pen की जरुवत नहीं होगी और तेजी से घर बनाने के लिए पहले से ही तैयार दिवारों का प्रयोग किया जाएगा साथियों आज देश्ट में ये प्रयास हो रहा है कि ये project incubation centers के तरह काम करे इससे हमारे planners, architects, engineers और students नई technology को जान सकेंगे और उसका experiment भी कर पाएंगे मैं इन बातों को खास तोर पर अपने युवाओं के लिए साजा कर रहा हूँ ताकि हमारी युवा राष्ट हीत में टेक्नोलोजी के नए नए ग्षेत्रों की और प्रोच्साहित हो सके मेरे प्यारे देश्वासियों आपने अंग्रेजी के एक कहावत सुनी होगी To learn is to grow यानि सीखना ही आगे बढ़ना है जब हम कुछ नया सिकते हैं तो हमारे लिए प्रगति के नएने रास्ते खुद बखुद खुल जाते हैं जब भी कहीं लीक से हटकर कुछ नया करने का प्रयास हुआ है मानवता के लिए नए द्वार खुले हैं एक नए युक का आरंब हुआ है और आपने देखा होगा जब कहीं कुछ नया होता है तो उसका परणाम हर किसी को अस्चरी चकित कर देता है अब जैसे कि अगर मैं आपसे पूछो कि वो कौन से राज्य हैं जिने आप सेव एपल के साथ जोडेंगे तो जाहिर है कि आपके मन में सबसे पहले हिमाचल पदेश, जमु कश्मीर और उतराखन का नाम आएगा पर अगर मैं कहूं कि इस लिस्ट में आप मनिपूर को भी जोड दीजिये तो शायद आप आश्यरे से भर जाएंगे कुछ नया करने के जजबे से भरे युवाओं ने मनिपूर में ये कारणामा कर दिखाया है आजकल मनिपूर के उख्रूल जीले में सेव की खेती जोर पकड़ रही है यहां के किसान अपने बागानों में सेव उगा रहे हैं सेव उगाने के लिए इन लोगों ने बाकाइदा हिमाचल जाकर ट्रेनिंग भी लिये हैं। इन में से एक है टी-एस रिंग फामी यौंग। ये पैसे से एक एरोनॉटिकल एंजीनियर है। उन्होंने अपनी पत्नी स्रीमति टी-एस एंजेल के साथ मिलकर सेव की पैदावर की है। इसी तरह अवुंगश्री शिम्रे ओक्स्टिन ने भी अपने बागान में सेव का उत्पादन किया है। अवुंगश्री दिल्ली में जॉब करती थी। ये छोड़कर वो अपने गाउं लोट गई और सेव की खेती शुरू की। मणीपूर में आज ऐसे कई एपल ग्रोवर हैं जोनोंने कुछ अलग और नया करके दिखाया है। साथियों हमारे आदिवासी समुदाय में बेर बहुत लोग प्रिय रहा है। आदिवासी समुदायों के लोग हमेशा से बेर की खेती करते रहे हैं। लेकिन COVID-19 महमरी के बाद इसकी खेती विशेस रूप से बढ़ती जा रही है। त्रिपुरा के उन्हा कोटी के ऐसे ही 32 साल के मेरे विवासाती हैं विक्रम जी चक्मा। उन्होंने बेर की खेती की शुरुवात कर काफी मुनाफ़ा भी कमाया है। और अब तो लोगों को बेर की खेती करने के लिए प्रेदित भी कर रहे हैं। राज्य सरकार भी ऐसे लोगों की मदद के लिए आगे आई है। सरकार द्वारा इसके लिए कई विशेश नरसरी बनाई गई हैं। ताकि बेर की खेती से जुड़े लोगों की मांग पूरी की जा सके। खेती में इनोवेशन हो रहे हैं। तो खेती के बाइप्रोडक्स में भी क्रियेटिविटी देखने को मिल रही है। साथियों, मुझे उत्तरप्रदेश के लखिमपूर खिरी में किये गए एक प्रयास के बारे में भी पता चला है। कोविड के दोरान ही लखिमपूर खिरी में एक अनोखी पहल हुई है। वहां महिलाओं को केले के बेकार तनों से फाइबर बनाने की ट्रेनी देने का काम शुरू किया गया। वेस्ट में से बेस्ट करने का मारगर। केले के तने को काट कर मशीन की मदद से बनाना फाइबर तयार किया जाता है जो जूट या सन की तरह होता है। इस फाइबर से हैंडबेग, चटाई, दरी कितनी ही चीजे बनाई जाती है। इससे एक तो फसल के कच्रे का इस्तेमाल शुरू हो गया। वही दूसरी तरफ गाउं में रहने वाली हमारी बहनों बेटियों को आयका एक और साधन मिल गया। बनाना फाइबर के इस काम से एक स्थानिय मैला को 400 से 600 रुपिय प्रतिदीन की कमाई हो जाती है। लखिमपूर खीरी में सेंकड़ो एकर जमीन पर केले की खेती होती है। केले की फसल के बाद आम तोर पर किसानों को इसके तने को फैंकले के लिए अलग से खर्च करना पड़ता था। अब उनके पैसे भी बच जाते हैं यानि आम के आम गुठलियों के दाम यह कहावत यहां बिलकुल सतिक बैठती हैं। साथियों एक और बनाना फाइबर से प्रोडस बनाई जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ केले के आटे से डोसा और गुलाब जामुन जैसे स्वाधिष्ट बेंजन भी बन रहे हैं। करना टक के उत्तर कंड़ और दक्षिन कंड़ जिलों में महिला यह अनूठा कार्य कर रही है। यह शुरुआद भी कोरोना काल में ही हुई है। इन महिलाओं ने न सिर्फ केले के आटे से डोसा गुलाब जामुन जैसी चीजे बनाई बलकि इनकी तश्वीरों को सोशल मीडिया पर शेयर भी किया है। जब जादा लोगों को केले के आटे के बारे में पता चला तो उसकी डिमांड भी भड़ी और इन महिलाओं के आमंदी भी। लखिमपूर खिरी की तरह यहां भी इस इनोवेटिव आइडिया को महिला हैं लीड कर रही है। साथियों ऐसे उधारन जीवन में कुछ नया करने की प्रेणा बन जाते हैं। आपके आसपास भी ऐसे अनेक लोग होंगे। जब आपका परिवार मन की बाते कर रहा हो तो आप इने भी अपनी गपसप का हिस्सा बनाईए। कभी समय निकाल कर बच्चों के साथ ऐसे प्रयासों को देखने भी जाईए। और आउसर मिल जाए तो खुद भी ऐसा कुछ कर दिखाईए। और हाँ ये सब आप मेरे साथ नमो एप या माईगो पर साजा करेंगे तो मुझे और अच्छा लगेगा। मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे संस्कृत ग्रंतों में एक श्लोग है। अर्थात अपने लिए तो समसार में हर कोई जीता है लेकिन वास्तों में वही व्यक्ति जीता है जो परोपकार के लिए जीता है। भारत मा के बेटे बेटियों के परोपकार एक प्रयासों की बात है। यही तो मन की बात है। आज भी ऐसे ही कुछ और साथियों के बारे में हम बात करते हैं। एक साथी चंडिगर्द शहर के हैं। चंडिगर में मैं भी कुछ वर्सों तक रह चुका हूँ। यह बहुत खुश मिजाज और खुबसूरत शहर है। यहां रहने वाले लोग भी दिलदार है। और हाँ, अगर आप खाने के शौकीन हो, तो यहां आपको और आनंद आएगा। इसी चंडिगर के सेक्टर 29 में संजे राना जी फूड स्टॉल चलाते हैं और साइकल पर छोले भटूरे बेचते हैं। एक दिन उनकी बेटी रिद्वा और भतीजी रिया एक आइडिया के साथ उनके पास आई। दोनों ने उनसे कोवीड वैक्सिन लगवाने वालों को फी में छोले भटूरे खिलाने को कहां। वे इसके लिए खुशी-खुशी तयार हो गए। उन्होंने तूरंत ये अच्छा और नेक प्रयार शुरू भी कर दिया। संजे राना जी के छोले भटूरे मुप्त में खाने के लिए आपको दिखाने पड़ेगा कि आपने उसी दिन वैक्सिन लगवाई है। वै आपको स्वादिस्थ छोले भटूरे दे देंगे। कहते हैं समाज की भलाई के काम के लिए पैसे से ज़्यादा सेवा भाव, कर्तवे भाव की ज़्यादा आवश्यक्ता होती है। हमारे संजे भाई इसी को सही साबित कर रहे हैं। साथियों ऐसे ही एक और काम की चर्चा आज करना चाहूंगा। ये काम हो रहा है तमुल नारू के निलगीरी में। वहां राधिका सात्री जी ने एमबूरेक्स प्रोजेक्स की शुरुवात की है। इस प्रोजेक्स का मकसद है पाहडी इलाकों में मरीजों को इलाज के लिए आसान ट्रांसपोर्ट उपलब्द क राधिका कुन्नूर में एक कैफे चला दी है। उन्होंने अपने कैफे के साथियों से एमबूरेक्स के लिए फंड जुटाया। निलगीरी पहडियों पर आज छे एमबूरेक्स सिवारत हैं और दूर दराज के हिस्सों में इमर्जन्सी के समय मरीजों के काम आ रही हैं। एमबूरेक्स में स्ट्रेचर, ऑक्सिजन सिलिंडर, फर्स्टेट बॉक्स जैसी कई चीजों की ववस्ता है। साथियों संजय जी हो या राधिका जी इनके उधारों से पता चलता है कि हम अपना कारिया, अपना व्यवसाय, नोकरी करते करते भी सेवा के कारिया कर सकते हैं साथियों कुछ दिन पहले एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत ही इमोशनल इवेंट हुआ जिससे भारत जॉर्जिया मैत्री को नई मजबुती मिली। इस समारों में भारत ने सैंट क्वीन केटिवान के होली रेलीक यानि उनके पवित्र स्मृती चिन को जॉर्ज मंत्री स्वयम वहां गए थे। बहुती बावुक माहोल में हुए इस समारों में जॉर्जिया के राष्पती, प्रधान मंत्री, अनेग धर्मगुरू और बड़ी संख्या में जॉर्जिया के लोग उपस्तित थे। इस कारकम में भारत की प्रसुंसा में जो सब्त कहे गए वह बहुत ही यादगार है। इस एक समारों ने दोनों देशों के साथ ही गोवा और जॉर्जिया के बीच के समंधों को भी और प्रगाड कर दिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि सैंट क्वीन केटवान के ये पवित्र अवशेस 2005 में गोवा के सैंट ऑगस्टिन चर्च से मिले थे। साथियों आपके मन में सवाल होगा कि ये सब क्या है ये कब और कैसे हुआ। दरसल ये आज से 400-500 साल पहले की बात है। गोवा के सैंट ऑगस्टिनियन कॉन्वेंट पे रखा गया था। लेकिन लंबे समय तक ये हमाना जता रहा कि गोवा में दफ्रागे उनके अवशेस 1930 के भुकम में गायब हो गये थे। भारत सरकार और जॉर्जिया के इत्यासकारों, रिसर्चर्स, आर्कियोलोजिस्ट औ और जॉर्जियन चर्च के दसकों के अथक प्रयासों के बाद, 2005 में उन पवित्र अवसेसों को खोजने में सफलता मिली थी। ये विशे जॉर्जिया के लोगों के लिए बहुती भावनात्मक है। इसलिए उनके हिस्टोरिकल, रिलिजियस और स्पिरिच्वल भारत और जॉर्जिया के साजे इतियास के अनुठे पक्ष को संजोय रखने के लिए मैं आज गोवा के लोगों को रदय से धन्वाद देना चाहूँगा। गोवा कई महान अध्यात्मिक धरोहरों की भूमी रही है। जॉर्जियार से अब मैं आपको सीधे सिंगापूर लेकर चलता हूँ जहां इस महिने के शुरुवात में एक और गवरोशाली अवसर सामने आया। सिंगापूर के प्रधान मंत्री और मेरे मित्र ली सेन लूंग ने हाली में रिनोवेट किये गए सिलाट रोड गुरुद्वारा का उधाडन किया। उन्होंने पारंपारिक सिख पगड़ी भी पहनी थी। यह गुरुद्वारा लगबग सों साल पहले बना था। और यहां भाई महराची जी जी ने भारत की स्वतंतरता के लिए लड़ाई लड़ी थी। और यह पल आजहदी के 75 साल मना रहे हैं तब और अधिक प्रेरक बन जाता है। दो देशों के बीच पीपल टू पीपल कनेक्ट उसे मजबूती ऐसी ही बातों ऐसे ही प्रयासों से मिलती है। इनसे यह भी पता चलता है कि सवहार्दपूर महावल में रहने और एक दूसरे की संस्कूरूती को समझने का कितना महत्व है। मेरे प्यारे देशवासियों आज मन की बात में हमने अनेक विश्यों की चर्चा की। एक और विश्य है जो मेरे दिल के बहुत करीब है। यह विश्य है जल सवरक्षन का। अब जनभागीदारी से जल सवरक्षन इस मंत्र ने वहां की तस्वीर बदन दी है। पानी की एक-एक मुन को बचाना, पानी की किसी भी प्रकार की बरबादी को रोकना, यह हमारी जीवन सहली का एक सहज हिस्सा बन जाना चाहिए। हमारे परिवारों की ऐसी प्रंपरा बन जानी चाहिए जिससे हर एक सदस्य को गर्व हो। साथियों प्रकृति और पर्यावरान की रक्षा भारत के सांस्कृतिक जीवन में हमारे दैनिक जीवन में रचा बसा हुआ है वहीं बारिस और मौन्सून हमेशा से हमारे वीचारों हमारी फिलोसॉफी और हमारी सभ्यता को आकार देते आए हैं रूतु समवार और मेगदूत में महाकवी कालिदास ने वर्षा को लेकर बहुती सुन्दर वर्णन किया है साहित्य प्रेमियों के बीच ये कविताएं आज भी बेहत लोकप्री है रगवेत के परजन्य सुक्तम में भी वर्षा के संद्रे का खुबसूर्ति से वर्णन है इस अस्टव मासान निपतम यद भुमयायाच ओद मयम बसू स्वगोभी ही मक्तुम आरे भे परजन्य काल आगते अर्थात सुर्य ने आठ महिने तक जल के रूप में पृत्वी की संपदा का दोहन किया था अब मौन्सून के मौसम में सुर्य इस संचित संपदा को पृत्वी को वापिस लोटा रहा है वाकई मौन्सून और बारिस का मौसम सिर्फ खुबसूरत और सुवाना ही नहीं होता बलकि यह पोशन देने वाला जीवन देने वाला भी होता है वर्षा का पानी जो हमें मिल रहा है वो हमारी भावी पीडियों के लिए हैं यह हमें कभी भूलना नहीं चाहिए आज मेरे मन में विचार आया कि क्यों इन रोचक संदर्पों के साथ ही मैं अपनी बात समाप्त करू आप सभी को आने वाले परवों की बहुत-बहुत सुपकामनाएं परवो और उत्सवों के समय यह जरूर याद रखेगा कि कोरोना अभी हमारे बीच से गय अधियान नहीं है कोरोना से जुड़े प्रोटोकॉल आपको भूलने नहीं है आप स्वस्त और प्रसंद रहें बहुत-बहुत धन्यवाद देखिए आपके घर की एक-एक दिवार चिक-चिक कर कह रही है कि अच्छी सिमेंट क्यों नहीं लडाएगा अगर वो